Shahi Pathshala YouTube channel पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। BPSC मुख्य परीक्षा के मद्देनज़र हम लोग statistics के प्रश्न को हल कर रहे हैं और इसी कड़ी में आज मैं लेकर उपस्थित हुआ हूं साठ से बासठवीं BPSC मुख्य परीक्षा के gs paper 1 के सेक्शन थर्ड में आपका क्वेश्चन नंबर 14 को लेकर के। तो आइए सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 14 क्या है उसको समझते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 में आपका पाई रेखा चित्र दिया गया है। तो निम्न पाई रेखा चित्र का अध्ययन कीजिए जिसमें भारत की एक कंपनी की बिक्री वर्ष 2016-17 में दी गई है तथा उन प्रश्नों के उत्तर दीजिए जो इसके नीचे दिए गए हैं। सबसे पहले हम लोग पाई रेखा चित्र को समझ लेते हैं कि पाई रेखा चित्र में क्या दिया हुआ है। दो पाई रेखा चित्र आपको दिखाई दे रहा होगा, एक बाएं और दूसरा दाएं। सबसे पहले बाएं वाले को समझ लेते हैं। कंपनी के स्थान के अनुसार बिक्री, यानी कि कंपनी का महाराष्ट्र में बिक्री जो है, मध्य प्रदेश में बिक्री, दिल्ली में बिक्री, बिहार में, अन्य राज्यों में, गुजरात में और उत्तर प्रदेश में बिक्री जो है उसका डिग्री में मान दिया हुआ है। जैसा कि आप लोग पहले से जानते हैं कि किसी पॉइंट के चारों ओर घूमने पर टोटल डिग्री में मान कितना होता है, 360 डिग्री का। ठीक है, तो यानी 360 डिग्री बराबर टोटल मान क्या दिया हुआ है कि 1800 मिलियन रुपए की बिक्री है। वहीं दूसरी तरफ जो दाहिने तरफ आपका पाई रेखा चित्र दिया हुआ है, इसमें कंपनी के उत्पादन के अनुसार जो है बिक्री दिया हुआ है। यह बिक्री भी मिलियन रुपए में है और इस तरफ जो दाहिने तरफ आपका बिक्री है यह भी मिलियन रुपए में ही है। जैसे कि स्टील की बिक्री, नमक की बिक्री, कार की बिक्री, ट्रक की बिक्री, मोबाइल की बिक्री और सीमेंट की बिक्री जो है इस प्रकार से जो है पाई रेखा चित्र में दिखाया गया है। और कुल मिलाकर जो बिक्री है वह बिक्री कितनी है, 1800 मिलियन रुपए में। अब आइए प्रश्न जो पूछा गया होगा, जिस प्रकार से प्रश्न होगा उस आवश्यकता के अनुसार हम लोग फिर से पाई रेखा चित्र पर आएंगे या सीधे व्याख्या पर चले जाएंगे। आइए तो सबसे पहले हम लोग प्रश्न देख लेते हैं। पहला प्रश्न है, यदि अगले वर्ष कारों की बिक्री 2 गुना हो जाए। अभी जो आंकड़े दिए हुए हैं ना वो 16-17 के आंकड़े दिए हुए हैं, 2016-17 के। तो अगले वर्ष का मतलब क्या हुआ, 2017-18 में। अगले वर्ष का मतलब हुआ 2017-18 की बात हो रही है। तो प्रश्न में कहा यदि अगले वर्ष कारों की बिक्री दोगुना होने की संभावना हो तथा यह मान लिया जाए कि कुल बिक्री में भी 200 मिलियन रुपए की वृद्धि हुई है, तो कारों की बिक्री का हिस्सा जो है कुल बिक्री का कितना प्रतिशत होगा।
ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग क्या कर लेंगे कि देख लेते हैं कि 360 डिग्री बराबर आपको पहले से पता है कि टोटल कितना दिया हुआ है, 1800 मिलियन रुपए। तो 360 डिग्री बराबर 1800 मिलियन रुपए है। तो एक डिग्री बराबर कितना हो जाएगा, एक डिग्री बराबर हो जाएगा आपका 1800 और बटे 360। यदि आप इसको कटाएंगे तो ये हो जाएगा 5 मिलियन रुपए। यानी एक डिग्री बराबर हमको पता है कि 5 मिलियन रुपए होते हैं। तो हमको अब देख लेना है कि कार की बिक्री के बारे में पूछ रहा है, तो कार का डिग्री में कोण कितना है। तो कार का डिग्री में कोण कितना है आपका 55 डिग्री है। कार कितने डिग्री का कोण बनाता है, 55 डिग्री का। चूँकि एक डिग्री बराबर 5 मिलियन होता है, इसलिए जो है 55 डिग्री बराबर कितना हो जाएगा, तो 55 गुना आपका 5 इतना हो जाएगा, इतना मिलियन रुपए का कार बिक्री हो रहा है। कह रहा है यदि अगले वर्ष 2 गुना हो जाए, यानी कि 55 का गुना 2 करेंगे तो 110 गुना आप 5 करके देख सकते हैं, इतने रुपए की कार की बिक्री होगी। तो कुल बिक्री पहले कितना था, 1800 मिलियन डॉलर का था, अब बिक्री कुल कितना हो जाएगा, 200 मिलियन बढ़ गया है, यानी अब आपको 2000 यानी 2000 मिलियन की बिक्री है। तो बोलेंगे पचपन दुना एक सौ दस, एक सौ दस गुना पाँच करेंगे तो कितना हो जाएगा, 550। यानी बोलेंगे 550 की बिक्री है कुल 2000 में से, इसलिए 100 में कितना। इस प्रकार से तीन जीरो और तीन जीरो यहाँ से कटाएंगे और यहाँ पर हो जाएगा आपका साढ़े सत्ताईस प्रतिशत। ठीक है, आइए इसको व्याख्या में देख लेते हैं। यहाँ पर उत्तर व्याख्या है, कारों की बिक्री डिग्री में कोण हम लोग पाई रेखा चित्र से देख चुके हैं, 55 डिग्री का बनाता है। इसको मैंने यहाँ पर हल करके आपको दिखाया है। चूंकि 360 डिग्री बराबर 1800 मिलियन रुपए है, इसलिए एक डिग्री बराबर हो जाएगा आपका 1800 बटे तीन सौ साठ, कटाएंगे तो ये हो जाएगा 5 मिलियन। कार चूंकि 55 डिग्री का कोण बनाता है, इसलिए 55 डिग्री बराबर कितना हो जाएगा, 275 मिलियन रुपये। कारों की बिक्री दोगुना होने पर कितना हो जाएगा, 275 गुना दो पाँच सौ पचास। ठीक है, वृद्धि के बाद कुल बिक्री कितना हो जाएगा, 1800 पहले था कुल और 200 उसमें वृद्धि हो जा रहे हैं, यानी 2000 मिलियन रुपए। तो पूछा कि वृद्धि के बाद जो है कुल बिक्री का कितना प्रतिशत है, तो यहाँ पर कहेंगे कि 550 है कुल 2000 में से, इसलिए 100 में कितना, इसको जब आप कटाएंगे तो ये हो जाएगा साढ़े सत्ताईस, मैंने बोला भी था, तो सत्ताईस दशमलव पाँच प्रतिशत। ठीक है, तो ये था हमारा पहला प्रश्न। अब आइए चलते हैं दूसरे प्रश्न पर। दूसरा प्रश्न क्या कहता है कि यदि आने वाले वर्ष में मोबाइल की बिक्री का हिस्सा 20% बढ़ जाए, जितना भी मोबाइल का बिक्री हो रहा है एक वर्ष के बाद क्या होता है कि बिक्री में कुल 20% की वृद्धि होती है। तथा मान लीजिए कि कुल बिक्री में पुनः 200 मिलियन रुपए की वृद्धि हुई हो तो मोबाइल की बिक्री में कुल कितने की वृद्धि हुई है। है क्या ना कि मोबाइल की बिक्री में कितना वृद्धि हुआ है वो इस 200 से कोई लेना देना नहीं, ऐसा ही प्राप्त हो जाता है। आइए सीधे उत्तर व्याख्या पर चलते हैं, यही समझ में आपको आ जाएगा। क्या है कि ये लाइन आपको बार-बार लिखने की ज़रूरत नहीं है, मुझे समझाना था इसलिए मैंने लिख दिया। आप एक बार शुरू में प्रश्न बनाने के पहले ये काम कर लेंगे कि चूंकि 360 डिग्री बराबर 180 मिलियन रुपया, इसलिए एक डिग्री बराबर 1800 बटे तीन सौ साठ यानी 5 मिलियन। अब ये शुरू में कर देंगे तो आप सीधे लिख देंगे कि पैंसठ डिग्री बराबर पैंसठ गुना पाँच यानी 325 मिलियन रुपया। अब आपसे कहा था कि अगले वर्ष मोबाइल की बिक्री में जो कुल वृद्धि है वो कितना हो जाएगा, तो आपका जो 325 मिलियन रुपए है इसमें 20% निकाल कर देख लीजिए, जितना 20% वृद्धि हो रहा है तो 325 का यदि 20% निकालेंगे तो ये कट छट कर आपके के पास कितना आता है, आपके पास बचेगा पैंसठ मिलियन रुपए। तो यही है वृद्धि। पूछा था कि अगले वर्ष कितना वृद्धि हो जाएगा, तो अगले वर्ष 20% वृद्धि हो जाएगा, यानी पूछता कि कुल कितना हो जाएगा तो 325 और प्लस पैंसठ जोड़कर उसको बताते, लेकिन पूछा नहीं, सिर्फ बताइए कि वृद्धि कितना हो जाएगा, तो सिर्फ वृद्धि हो जाएगा पैंसठ मिलियन रुपए। ठीक है, आइए तीसरे प्रश्न को हम लोग देखते हैं। तीसरा प्रश्न है, यदि वर्ष 2016-17 में सीमेंट बिक्री का, मैं सभी छात्रों से, छात्राओं से यानी विद्यार्थियों से कहना चाहता हूं कि यदि आपको किसी प्रश्न में कोई परेशानी है, समझ में नहीं आ रहा हो, या फिर अन्य किसी प्रकार के तथ्य को और अधिक अच्छे से समझना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट करिए। मैं निश्चित रूप से आपकी समस्याओं को लेकर के एक स्पेशल वीडियो ज़रूर बनाऊंगा। यदि कहीं कैलकुलेशन में कोई मिस्टेक है या कोई टाइपिंग एरर है, मैं बनाकर दे देता हूं, फिर मुझे टाइप करके मिलता है। वैसे तो क्रॉस चेक करता ही करता हूं, लेकिन फिर भी यदि कोई टाइपिंग मिस्टेक रह जाती है कि यदि पूरा सॉल्यूशन सही है और कहीं पर टाइपिंग मिस्टेक है, तो आप खुद से जब उसको बनाएंगे तो आप सही सही उसको बनाइए। एक छोटा सा टाइपिंग मिस्टेक की वजह से पूरा गलत नहीं होता है। आप यदि प्रोसेस को समझ रहे हैं, बाकी सभी प्रोसेस सही है, तो आप उन छोटे टाइपिंग टाइपिंग मिस्टेक को इग्नोर करेंगे। ठीक है, आइए चलते हैं तीसरे प्रश्न पर। तीसरा प्रश्न है, यदि वर्ष 2016-17 में सीमेंट बिक्री का 40% महाराष्ट्र में था, यानी सीमेंट की टोटल जितनी बिक्री है उस बिक्री का 40% कहाँ पर हो रहा है? सिर्फ महाराष्ट्र में हो रहा है। तो महाराष्ट्र में अन्य सामानों की बिक्री का मूल्य जो है कितने मिलियन रुपए है? तो देख लेंगे कि महाराष्ट्र में टोटल कितने रुपए की बिक्री है और 40% निकाल लेंगे सीमेंट का, वो कितना है, उतना माइनस कर देंगे जो निकल जाएगा। आइए ना व्याख्या देख लेते हैं, फिर समझ जाइएगा आप लोग। बहुत आसान प्रश्न है, ज़्यादा हैवी नहीं है ये। ये वाला काम तो मैंने कहा कि आप शुरू में करके रख लेंगे, इसको बार बार लिखने की ज़रूरत नहीं है। मैं चूँकि समझाना होता है इसलिए लिख दिया है। चूँकि 360 डिग्री बराबर 180 मिलियन रुपए, इसलिए एक डिग्री बराबर क्या है 180 बटे 360। इसको कटाएंगे तो फाइव फाइव टाइम्स में कटता है, यानी 5 मिलियन एक डिग्री बराबर होता है। 2016-17 का आंकड़ा आपके पास पाई रेखा चित्र में दिया गया है। तो 2016-17 में सीमेंट का बिक्री जो है 70 डिग्री और गुना 5 करेंगे यानी 350 मिलियन हुआ सीमेंट की बिक्री। ठीक है, और 2016-17 में महाराष्ट्र में कुल कितनी बिक्री है? तो महाराष्ट्र का जो कोण होगा ना, आइए मैं दिखाता हूँ। सीमेंट की बिक्री है 70 डिग्री का और महाराष्ट्र में बिक्री है आपका 80 डिग्री का। आइए पाई रेखा चित्र पर आ जाते हैं। यहाँ देखिए सीमेंट की बिक्री कितने हैं डिग्री में, 70 में, और महाराष्ट्र में टोटल कितना है? महाराष्ट्र में यहाँ पर आपका एक मिस्टेक रह गया है, यहाँ पर कितना होना चाहिए आपका 80 डिग्री। महाराष्ट्र का कितना डिग्री का कोण बनना चाहिए, 80 डिग्री का। ठीक है, ये जो आपका 22% है ना, ये पुराना डाटा रह गया है, टाइपिंग की मिस्टेक है यहाँ पर। ये कितना है आप समझिएगा, ये 80 डिग्री का कोण बना रहा है। महाराष्ट्र कितने डिग्री का कोण बना रहा है, 80 डिग्री का। ठीक है, इसको आप काट लेंगे और यहाँ पर लिख लेंगे 80 डिग्री। मैं पीडीएफ जो आप लोगों को दूंगा लास्ट में प्रैक्टिस करने के लिए, जितने भी पीडीएफ पर मैंने आपको पढ़ाया है टोटल पीडीएफ आप लोगों को प्रोवाइड करूंगा। तो वहाँ पर जो मिस्टेक यहाँ मिल रहा है यह सही करके मैं आपको वहाँ पर दूंगा। ठीक है, आइए तो व्याख्या पर चलते हैं। व्याख्या है, महाराष्ट्र में कुल बिक्री कितना है तो 80 डिग्री और गुना 5, चूंकि एक डिग्री बराबर 5 मिलियन तो 80 डिग्री बराबर 80 गुना 5, यानी सीमेंट की बिक्री है आपका 350 मिलियन और महाराष्ट्र में कुल बिक्री है आपका 400 मिलियन। तो 2016-17 में महाराष्ट्र में सीमेंट की बिक्री कितनी है, तो प्रश्न में कह रहा था सीमेंट की बिक्री जो है 40% महाराष्ट्र में था। जितना भी टोटल बिक्री हो रहा है ना सीमेंट का, उसका 40% महाराष्ट्र में। तो देखिए सीमेंट का टोटल बिक्री आपका 350, 350 का 40% बिक्री कहाँ पर होता है? महाराष्ट्र में होता है। 350 का जब 40% निकाले तो वो हो गया आपका 140 मिलियन रुपए। अब कहा था कि अन्य सामानों की बिक्री कितनी है, तो 140 सीमेंट बिक रहा है 400 में से, तो देख लेते हैं, घटा देंगे 400 में से 140, जो बचेगा वो अन्य सामान बिक रहा है। तो महाराष्ट्र में अन्य सामानों की बिक्री जो है 400 में से 140 घटा दिए तो हो गया 260 मिलियन रुपये। ठीक है, कुछ नहीं, बहुत साधारण है। सबसे पहले हम लोग क्या किए कि सीमेंट टोटल कितना बिक्री हो रहा है, तो सीमेंट का डिग्री में कौन था 70, एक डिग्री बराबर 5 मिलियन है, तो 70 डिग्री बराबर 70 गुना 5 350 मिलियन। महाराष्ट्र में कुल बिक्री जो है वह 80 डिग्री का, महाराष्ट्र 80 डिग्री का कोण बना रहा है, एक बराबर 5 तो 80 बराबर 80 गुना 5, इसको हो गया आपका 400 मिलियन रुपए। कहा कि महाराष्ट्र में सीमेंट जो है ना, कुल बिक्री का सीमेंट जितना बिक रहा है उसमें से 40% सीमेंट सिर्फ महाराष्ट्र में बिक रहा है। तो सीमेंट टोटल कितना बिक रहा है? 350 मिलियन का, उसमें से 40% यानी कि 140 मिलियन जो है महाराष्ट्र में बिक रहा है। अब प्रश्न लास्ट में कहा कि महाराष्ट्र में अन्य सामानों की बिक्री कितनी है, तो महाराष्ट्र में टोटल बिक्री है 400 मिलियन, 140 मिलियन सीमेंट बिक रहा है, तो 400 में से 140 घटा देंगे तो 260 मिलियन आपका बिक रहा है। आइए चलते हैं चौथे और अंतिम प्रश्न पर। चौथा और अंतिम प्रश्न है यहाँ पर, यदि वर्ष 2016-17 में दिल्ली में सीमेंट, स्टील और कारों की बिक्री हुई हो और उनका अनुपात जो है पाँच अनुपात तीन अनुपात एक हो, तो भारत में कुल सीमेंट बिक्री की कितने प्रतिशत जो है बिक्री दिल्ली में हुई। सबसे पहले यहाँ पर आपको समझना है कि दिल्ली में जो है इसी तीन की बिक्री ऐसा मानकर आपको बनाना है। जब आप सोचेंगे कि और भी चीज़ बिक्री हुआ है तब यहाँ पर आपको डाटा अपर्याप्त मिलेगा, तो आपको मान लेना है कि दिल्ली में इन्हीं तीन सामानों की बिक्री हुई है। तो सबसे पहले तो मान लेंगे कि माना कि दिल्ली में सीमेंट, स्टील और कार की बिक्री क्रमशः पाँच एक्स, तीन एक्स और एक्स है। दिल्ली में तीनों की बिक्री है तो दिल्ली का डिग्री में कोण कितना है? 45 डिग्री का कोण है। दिल्ली में कितने डिग्री का कोण है? 45 डिग्री का। तो तीनों को जोड़ लेंगे, पाँच एक्स, तीन एक्स और एक एक्स, तीनों को यदि जोड़ेंगे तो हो जाएगा आपका नौ एक्स, और नौ एक्स बराबर कितना हो रहा है? 45 डिग्री। ये तीनों चीज़ की बिक्री कहाँ पर है? दिल्ली में है। तो x बराबर कितना हो जाएगा? नौ पचे पैंतालीस, x बराबर हो गया आपका। क्या कहा, भारत में कुल सीमेंट बिक्री का कितने प्रतिशत दिल्ली में हुआ? आइए चलते हैं, देख लेते हैं उत्तर व्याख्या को।
उत्तर व्याख्या है आपका, दिल्ली में सीमेंट, स्टील एवं कारों का जो अनुपात ये दिया हुआ है पाँच अनुपात तीन अनुपात एक। और अब मान लेते हैं कि सीमेंट, स्टील तथा कारों की बिक्री जो है क्रमशः पाँच एक्स, तीन एक्स और एक्स है, ये मान लिए। अब कह रहा है कि दिल्ली में चूंकि तीनों बिक रहा है तो दिल्ली का डिग्री में कोण है पैंतालीस डिग्री, तो तीनों को जोड़ करके हमने कहा बराबर पैंतालीस डिग्री। तीनों को जोड़े तो हो गया आपका नौ एक्स बराबर पैंतालीस डिग्री, इसलिए एक्स बराबर पैंतालीस बटे नौ कटाएंगे तो पाँच डिग्री, ठीक है। अब कहा दिल्ली में सीमेंट की बिक्री, तो सीमेंट का बिक्री का अनुपात है पाँच एक्स, पाँच एक्स, तो एक्स बराबर निकाले पाँच, यानी पाँच गुना पाँच करेंगे तो कितना हो जाएगा पच्चीस डिग्री। भारत में कुल सीमेंट बिक्री का जो दिल्ली में प्रतिशत है, चूँकि पच्चीस डिग्री का आ, सीमेंट का कोण बना रहा है दिल्ली में कुल सत्तर में से, इसलिए सौ में कितना, यहाँ पर बराबर का चिन्ह छूट गया, ठीक है, यहाँ पर बराबर का चिन्ह छूट गया, यहाँ पर बराबर का चिन्ह होगा। पच्चीस की बिक्री है कुल सत्तर में से, इसलिए सौ में कितना, तो यहाँ पर बराबर का चिन्ह दे दीजिएगा, तो इसको कटाएंगे तो कितना हो जाता है पैंतीस दशमलव सात एक प्रतिशत। तो इस प्रकार से आज का हमारा यह सेशन जो है समाप्त होता है क्वेश्चन नंबर चौदह। उम्मीद करता हूं कि आप लोग अच्छे से समझ पाए होंगे। नियमित रूप से प्रत्येक दिन एक सेट का जो है वीडियो लेकर मैं उपस्थित होऊंगा। बहुत सारे स्टूडेंट का कमेंट है कि सर आप मॉडल आंसर कब देंगे। मैंने जब शुरू में आप लोगों को कुछ प्रश्न दिए कि आप इसकी जो है कि इसका आंसर राइटिंग करके जो है कि मुझे टेलीग्राम करिए, तो आप लोगों में से किसी ने भी उत्तर लिख कर जो है टेलीग्राम पर पोस्ट नहीं किया, जिस कारण से क्या है कि मैंने आप लोगों को मॉडल आंसर नहीं दिया। तो मॉडल आंसर यदि चाहिए तो आप लोग टेलीग्राम पर आंसर राइटिंग करना शुरू कीजिए। मुझे लगेगा कि आप लोग मेरे यूट्यूब के कारण कुछ मेहनत कर रहे हैं, मेरे लिए मेहनत कर रहे हैं, तो मैं भी आप लोगों के लिए मेहनत करूंगा। उम्मीद करता हूं कि आप लोगों को अब जो मैं प्रश्न दिया करूंगा उस पर आंसर राइटिंग लिखकर आप टेलीग्राम पर पोस्ट करेंगे, और यदि ऐसा करते हैं तो निश्चित रूप से मैं सभी प्रश्नों के मॉडल उत्तर लिखकर आप लोग को अवश्य दूंगा। बने रहिए Shahi Pathshala के साथ। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।